Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ संज्ञा और उसके भेद। हम अपने बच्चों को कैसे बताएँ संज्ञा की परिभाषा के बारे में, उसके कितने भेद होते हैं, उसको किस तरह से हम समझाएँगे अपने बच्चों के को, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सबसे पहली बात, जब क्लास फ़र्स्ट में बच्चा आता है तो सिर्फ उसको संज्ञा की परिभाषा बताई जाती है, उसके थोड़े से उसको एग्जाम्पल दिए जाते हैं और उसके भेद सिर्फ दिए जाते हैं, उसको पूरा एक्सप्लेन नहीं किया जाता। जैसे जैसे बच्चा क्लास सेकंड, थर्ड, फोर्थ में जाएगा, बच्चों को संज्ञा की फुल परिभाषा नर्स के जी में फर्स्ट में ही सिखा दी जाती है। उसके बाद बच्चों को पूरे भेद भी एक्सप्लेन किए जाते हैं अच्छे से कि भेद भी किस तरह से हैं, उनको किस तरह से हम एक्सप्लेन करेंगे। तो आज मैं आपको पूरी संज्ञा की परिभाषा, उनके भेद को एक्सप्लेन कर कर बताऊंगी। तो क्या है संज्ञा? संज्ञा क्या है? संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, भाव व स्थान के नाम को कहते हैं। किसी भी व्यक्ति का नाम हो जाए, वस्तु का नाम हो जाए, प्राणी का नाम हो जाए या भाव हो जाए व स्थान के नाम को हम क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। जैसे व्यक्ति, व्यक्ति में जैसे आ गया राम, सक्षम, अंशा, ऋषि, परम, कृष्णा, इस तरीके के नाम हम ले लेंगे। ये व्यक्तियों के नाम हैं जिनको संज्ञा कहा जाता है। वस्तु, वस्तु के नाम जैसे फल, पुस्तक, कलम, मेज, कुर्सी एक्सेट्रा कुछ भी ले सकते हैं, पेंसिल, रबर, आप कोई भी वस्तु का नाम ले सकते हैं, फ्रिज, टीवी, इन चीज़ों को क्या कहा जाता है? ये भी संज्ञा है, ये वस्तुओं के नाम है। प्राणी में आएगा पशु, पक्षी, मनुष्य, पुरुष, स्त्री, इनके नाम। भाव, भाव में भाव का अपना कोई रूप नहीं होता, सिर्फ हमारे भाव हैं, जैसे सच बोलना, झूठ, प्रेम, अच्छाई, ये हमारे भाव हैं, ये संज्ञा है। स्थान, दिल्ली, पार्क, स्कूल, गांव, आगरा या मुंबई, लाइब्रेरी, आप किसी भी हॉस्पिटल ले सकते हैं, कोई भी स्थान का नाम वो संज्ञा कहलाती है। ठीक है, इस तरह से आप पहले संज्ञा की परिभाषा अपने बच्चों को सिखाएंगे। उसके बाद हम क्या लेंगे, संज्ञा के कितने भेद होते हैं। संज्ञा के कितने भेद होते हैं? संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा और जातिवाचक संज्ञा। जब बच्चा क्लास फर्स्ट में होता है, जब बच्चा क्लास फर्स्ट में आएगा तो सिर्फ बच्चों को संज्ञा की परिभाषा और थोड़े से एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं, जैसे व्यक्ति या वस्तु, प्राणी, भाव और स्थान के नाम के कुछ एग्जाम्पल्स सिर्फ समझाए जाते हैं बच्चों को। और साथ ही में बच्चों को बताया जाता है संज्ञा के भेद, व्यक्तिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा और जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा के भी दो रूप भेद होते हैं, जैसे द्रव्यवाचक संज्ञा और समूहवाचक संज्ञा।
सिर्फ बच्चों को इतना ही कराया जाता है। इनकी डेफिनेशन क्या होती है, इनकी परिभाषा क्या होती है, वो बच्चों को फर्स्ट क्लास में नहीं समझाई जाती। बच्चों को लिए फर्स्ट क्लास में इतना इनफ होता है उनके लिए समझना। लेकिन जब बच्चा बड़ी क्लास में चला जाता है तो बच्चों को इनकी पूरी परिभाषा और उनके भेद भी बताए जाते हैं, उनके पूरे एग्जाम्पल्स भी बताए जाते हैं कि कैसे है व्यक्तिवाचक संज्ञा, क्या है भाववाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा क्या है। बड़े बच्चों को ये भी बताया जाता है। तो आज मैं वो भी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है? जिन शब्दों में किसी विशेष व्यक्ति, जिन शब्दों में किसी विशेष व्यक्ति, विशेष प्राणी, विशेष स्थान या विशेष वस्तु का बोध होता है, उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे दिल्ली एक विशेष स्थान का नाम, सक्षम एक विशेष व्यक्ति का नाम, बाइबल किताब का नाम, ये विशेष नाम जब आते हैं तो उनको व्यक्तिवाचक संज्ञा कहा जाता है। अब है भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा क्या होते हैं? भाववाचक संज्ञा होते हैं जो शब्द गुण, दशा, अवस्था, भाव आदि का बोध कराए, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। भाव का कोई रूप नहीं है, ये हमारे भाव हैं। उनको जैसे सुंदरता, किसी की सुंदरता को लेकर बोलना, घृणा करना किसी के लिए, किसी से प्रेम करना, जिसका कोई रूप नहीं होता, एक फील है सुंदरता या किसी के लिए प्रेम, किसी के लिए घृणा, अच्छाई, बुराई, सच बोलना, झूठ बोलना, ये एक भाव है, इनका कोई रूप नहीं होता, उनको भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। जातिवाचक संज्ञा, जो शब्द जो शब्द एक ही जाति के विभिन्न व्यक्तियों, जो शब्द एक ही जाति के विभिन्न व्यक्तियों, प्राणी, स्थानों एवं वस्तुओं का बोध कराते हैं, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहा जाता है। जैसे पहाड़, नदी, फूल। जैसे फूल का नाम नहीं बताया, फूल तो बहुत सारे हो गए। नदी मतलब एक ही जाति की विभिन्न व्यक्तियों का, प्राणियों का, स्थानों का जो वस्तुओं का बोध कराते हैं। इसका मतलब यह है कि जैसे नदी, बहुत सारी नदी हो गई, किसी एक विशेष नदी का नाम नहीं दिया उन्होंने। फूल, बहुत सारे फूल हो गए, पहाड़, पर्वत, बहुत सारी चीज़ें हो गई। जहाँ इनका बोध होता है, कराते हैं, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद हम लेंगे द्रव्यवाचक संज्ञा और समूहवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा क्या होती है? जिन संज्ञा के शब्दों से किसी पदार्थ, धातु का बोध हो, किसी भी पदार्थ, जैसे किसी पदार्थ का या धातु का, धातु का बोध हो, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे पदार्थ क्या हो गए? दूध, घी, इस तरीके से। और जो धातु हो गई, सोना, चांदी, तांबा, पीतल, ये हो गई धातुएं। जहाँ इनका बोध होता है, इनके बारे में बात होती है, वहाँ होता है द्रव्यवाचक संज्ञा। समूहवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? जो शब्द किसी समूह या समुदाय जो शब्द किसी भी समूह समूह किसी झुंड, किसी समुदाय का बोध कराते हैं, उन्हें समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे मेला, भीड़, झुंड, समिति या स्कूल जहाँ बहुत सारे बच्चे हैं, हॉस्पिटल जहाँ बहुत सारे पेशेंट्स हैं, इन जहाँ झुंड हो, किसी चीज़ का झुंड होना, किसी चीज़ की भीड़ का होना, वहाँ समूह समूह किसे कहा जाता है? एक झुंड को, एक भीड़ को, यहाँ इकट्ठे हों सब जने, उस जगह को समूहवाचक संज्ञा कहा जाता है। ये थी संज्ञा की परिभाषा, उसके भेद। अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा से भी पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching my video.